नमस्कार, ChaturdishaTimes में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ मौजूद हैं पटौदी विधानसभा से तुलसीराम खंडेवला के बेटे पंकज खंडेवला जी। जानते हैं कि कल हल्ला बोल रैली में ये क्या कुछ करने वाले हैं, क्या इनके इंतजाम हैं और इस संबंध में क्या कार्य।
क्या कार्यक्रम था सर जो आज जो है इतनी सारी संख्या में आपने लोगों को इकट्ठा किया, कार्यकर्ता इकट्ठे हुए, पदाधिकारी इकट्ठे हुए और कैप्टन साहब भी इसमें मौजूद रहे, तो बताएँ सर।
तो ये इस कल की रैली के बारे में बातचीत थी। कल जो हल्ला बोल रैली जो बनाई गई है रामलीला मैदान में, उसके विषय में हर एक जगह से पदाधिकारी और नेता आए हुए थे और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचने का हमारे पटौदी विधानसभा से, सोहना से, बादशाहपुर से कम से कम लाख के करीब आदमियों की जनसंख्या जाने की है और ढाई सौ गाड़ियाँ जो अभी जो फिलहाल जो बुक की हुई है और बाकी कल जितनी होगी के करीब जो आदमी जो है ना वहाँ पर पहुँचेंगे।
रामलीला में।
मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँच कर ये महँगाई जिस हिसाब से बढ़ाई जा रही है।
तो रमेश जी, आपसे मैं पूछना चाहूँगा, तो सर ये जो रैली जो करने जा रहे हैं तो किन किन मुद्दों पर जो है आप लोगों को जगाने की कोशिश कर रहे हैं?
कल यानी कि चार सितंबर को रामलीला मैदान दिल्ली के अंदर माननीय श्रीमती सोनिया गांधी जी के नेतृत्व में एक हल्ला बोल रैली निकाली जा रही है। उस रैली के अंदर आज हमारे दक्षिण हरियाणा के बहुत ही वरिष्ठ नेता कैप्टन अजय सिंह यादव, जो ओबीसी सेल के राष्ट्रीय चेयरमैन भी हैं, उनके नेतृत्व में गुड़गांव में मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में ये फैसला लिया गया, क्योंकि हम दिल्ली के बिल्कुल नज़दीक हैं, तो गुड़गांव, फरीदाबाद, मेवात, रेवाड़ी, ये यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा जो सक्रियता है, भागीदारी हो, वो हमारे यहाँ के इलाके की हो। तो आज जो मीटिंग हुई है उसमें रैली को सफल बनाने के लिए हुई है और ये रैली इसलिए की जा रही है कि देश के अंदर आपको पता ही होगा कि देश के अंदर किस तरह से इतनी कमर तोड़ महँगाई, बेरोज़गारी और किस तरह से सांप्रदायिक हिंसा, सद्भावना को फैलाने का इन्होंने काम किया है, भाईचारे को बिगाड़ने का काम किया है। तो उनके खिलाफ, इस भाजपा और मोदी सरकार के खिलाफ ये हल्ला बोल रैली निकाली जा रही है।
मानेसर में लोग धरने प्रदर्शन पर बैठे हुए हैं, सरकार उनकी सुन नहीं रही है। किसानों ने यहाँ तक भी धमकी दे दी है कि सामूहिक रूप से वो आत्मदाह करेंगे। तो सर कैसे देखते हैं आप इस सरकार को?
देखिए, मैं, हम हमेशा कांग्रेस पार्टी किसानों के हितैष में हितैषी रही है, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, कि ये भाजपा सरकार हमेशा पूंजीपतियों की सरकार रही है। इन्होंने कभी भी ना तो किसानों के लिए ना गरीब मजदूर वर्ग, हमेशा इनके लिए कोई भी ऐसा काम, चाहे देश की बात हो चाहे प्रदेश की बात हो, कोई भी आंदोलन नहीं किया में थे लोग बाग, तो उनको लोगों ने देशद्रोही भी बताया था, आतंकवादी भी बताया था।
किसान
तो ये वो लोग हैं जो हमारे यहाँ मानेसर में भाई बैठे हैं, जिनकी ज़मीन की कीमत आज 11 करोड़ की है और ये 55 लाख रुपए दे रहे हैं। तो ये बिल्कुल बिल्कुल सरासर गलत है।
शासन में एक घोषणा जारी की है पंचायत ने कि जजपा और भाजपा का इस क्षेत्र में आना वर्जित कर दिया है, प्रतिबंध लगा दिया है। वहाँ पर धरने पर बैठे कुछ लोगों के अपने सगे संबंधियों ने भारतीय जनता पार्टी के विधायक से संपर्क करने की कोशिश करी, पाँच लोगों ने तो उसका भी बहिष्कार कर दिया है। तो सर क्या लगता है आपको कि आने वाली जो सरकार है उसके खिलाफ ये जो माहौल बढ़ रहा है, क्या कैसे देखते हैं सर?
मैं राहुल गांधी जी ने एक बात कही थी, उन्होंने एक बात कही थी कि आने वाले समय के अंदर इन भाजपा नेताओं को लाठी और डंडों से पीटेंगे। ये बात आज सच साबित होने जा रही है। आपने देखा होगा कि हरियाणा प्रदेश के अंदर जब उपचुनाव था सिरसा इसके अंदर, हरियाणा के अंदर, तब भी लोगों ने जगह जगह उनका बहिष्कार किया था। और अब तो माहौल और भी ज़्यादा बिगड़ा हुआ है देश के अंदर। तो 2024 के अंदर इनकी सरकार जाना तय है, क्योंकि इन्होंने हमेशा से पूंजीपतियों का काम किया है। दो, एक दो लोग इस देश के अंदर इस देश की संपत्ति को बेच रहे हैं और दो ही लोग इस देश की संपत्ति को खरीद रहे हैं, जिनका बेचने का काम मोदी शाह, मोदी और अमित शाह कर रहे हैं और खरीदने का काम अडानी और अंबानी कर रहे
क्षेत्र के अंदर कांग्रेस के साथ में कार्यकर्ता साथ आ नहीं रहे हैं, जुड़ नहीं रहे हैं, या उनके अंदर भी कोई भय है? जिस प्रकार से मोदी ईडी और इस चीज़ का जो बताया जा रहा है कि मोदी साहब ईडी का और उसका गलत दुरुपयोग करें, क्या कहना चाहेंगे सर आप इस पर?
हैं। देखिए, ये तो पूरे देश के अंदर माहौल ऐसा उन्होंने बना रखा है। विपक्ष के अंदर ऐसा कोई भी आदमी नहीं है जिन्होंने ईडी और सीबीआई का डर, भय और माहौल नहीं दिखा रखा हो। आप विपक्ष में आपको देखिए, हिंदुस्तान की बहुत सारी पार्टियाँ हिंदुस्तान के अंदर, लेकिन सिर्फ एक राहुल गांधी ऐसा है जो इस देश के अंदर मोदी के खिलाफ, भाजपा सरकार के खिलाफ इस देश के आवाज़ उठाने का काम करता है। चाहे वो बेरोज़गार की बात हो, चाहे कर्मचारियों की बात हो, चाहे दलितों की बात हो, चाहे किसी भी वर्ग की बात, छत्तीस बिरादरी को साथ लेकर चलने का काम अगर कोई करता है तो कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी जी। भारत हमेशा अग्रणी देशों में रहा है, लेकिन 2014 के बाद जिस तरह से आपने पता होगा कि जीडीपी कितनी नीचे जा चुकी है, आज देश के हालात बड़े खस्ता है।
बहुत सारे उद्योग जो हैं, लघु उद्योग बंद हो गए। बेरोज़गारी, आज बेरोज़गारी पिछले चार साल के अंदर अंदर कम सत्रह करोड़ बच्चे बेरोज़गार हो गए इस देश के अंदर। तो इतना बुरा हाल है बेरोज़गारी का और उसी को लेकर के तो आज पूरे कल रामलीला मैदान में जो बेरोज़गारी को लेकर के हल्ला बोल जो रैली की जा रही है, फिर उसके बाद भाजपा सरकार किस तरह से, ये भाजपा सरकार भारत तोड़ने का काम करती है, कांग्रेस सरकार भारत जोड़ने का काम करती है। तो सात सितंबर को, आठ तारीख को सितंबर को एक भारत जोड़ो यात्रा निकाली जाएगी जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जिसका नेतृत्व खुद राहुल गांधी जी कर रहे हैं।